असलाम वलेकुम आज मैं आपको बहुती इजी और बहुती मज़े की अफगानी सीख कबाब की रेस्पी बता रही हूँ अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चानल को सबस्क्राइब भी करें अगर आप चाहें तो मटन में भी बना सकतें अद्रफलसन और हरी मिल्चो का पेज़ डाल देंगे अफगानी सीख मसाला डाल देंगे और प्यास को भी हम अच्छी तरह ग्रेट करके उसका पानी निकाल के हम प्यास भी डाल देंगे साथ ही साथ लिम्बू का रज भी डाल देंगे और जरूरत के हिसाब से नमक डालेंगे ता हुआ धन्या भी डाल देंगे और साथ ही साथ बारी कटा हुआ पुदीना भी डाल देंगे साथ चने का आटा जिसे हम बेशन का आटा भी कहते हम वो डाल देंगे और अच्छी तरह मिला लेंगे ताके पूरे मसाले अच्छी तरह चिकन में मिक्स हो जाए और साथी साथ गी डाल के एक बार फिर से मिला लेंगे और उसे कुछ वक्त के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे पैयार करने के लिए सबसे पहले हमें अपने हाथों पे तेल लगाना है ये बाद चिकन का मसाला अपने हतेली पे लेकर थोड़ा सा फ्लैट करना है और स्ट्रॉक को उसके बीच में रखके सिक का शेप देना है का शेप देने के बाद आहिस्ते से सिक में से वो स्ट्रॉक को निकाल लेना है ताके हमारी सिक नहीं तूटे इसी तरह पूरी सिक तयार कर लेना है तेल गरम हो जाए तो उसमें आहिस्ते आहिस्ते सिक को दालना है और slow flame पे सिख को पकाना है ताके वो पूरी तरह से अंदर से पक जाए नहीं सिख एक तरफ से golden होने लगे तो हमें उसे दूसरी साइड में पलट देना है और उसे भी slow flame पे अच्छी तरह पकाना है ताके अंदर से बहुत अच्छी तरह पक कर तयार हो जाए तरह हमारी अफगानिसी बन कर तयार हो गई है देख सकते हैं कितनी जवरदस लग रही है खाने में भी बहुत ही मज़िदार और इसका feedback मुझे comment session में दे और अगर तस्वीर के साथ देना है तो मेरी Instagram ID description box में link दी विए आप वहां से जाके तस्वीरों के साथ recipe की photos भेश सकते हैं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो like करे, share करे और मेरे channel को subscribe करे साथ ये साथ bell icon भी फ्रेस करे ताके आने वली सभी वीडियो आप तक पहुच सके अपना खयाल रखे और मुझे अपनी दुआओ में याद रखे, अल्लाह आफिज